लुटेरा है अगर आजाद तो अपमान सबका है, लूटी है एक बेटी तो लूटा सम्मान सबका है। बदायूं कांड एक बार फिर एक ऐसा केस जिस पर महीनों राजनीतिक बहस चलेगी, महीनों आरोप प्रत्यारोप का दौर चलेगा, महीनों इस चीज पर बहस होगी कि रेप करने वाला साधु था, मौलवी था या फिर कौन था। बड़े बड़े टीवी चैनलों में रोज शाम को अलग अलग धर्मों के धार्मिक गुरुओं को बैठाकर इस पर बड़े बड़े डिबेट्स होंगे, लेकिन हमें क्या हासिल होगा? इससे समाज की लड़कियों को क्या हासिल होगा? वही जो हर बार होता आया है। कुछ दिन बाद फिर कोई ऐसा ही बड़ा नया केस जो मीडिया की ध्यान को अपनी तरफ आकर्षित करेगा। बदायूं कांड में किस प्रकार से हैवानियत को भी तार तार कर दी गई, आज उसकी पूरी कहानी बताएंगे। बताएंगे कि कैसे लोगों को मर्यादा सिखाने वाला एक इंसान खुद मर्यादाओं को सूली पर चढ़ा देता है। नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं Janta Junction. उत्तर प्रदेश के बदायूं में पड़ने वाला एक गांव, हमेशा की तरह उस शाम भी एक महिला मंदिर में पूजा करने जाती है। महिला पेशे से आंगनबाड़ी सहायिका थी तो उसे अखबारों में आंगनबाड़ी सहायिका लिखा जा रहा है। औरत मंदिर में पूजा करने जाती है लेकिन फिर वापस घर पर नहीं लौटती है। काफी समय बीत जाने के बाद भी जब वह वापस नहीं लौटी तो घर वालों को चिंता होने लगी। अचानक रात के ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे के आसपास दरवाजे पर एक गाड़ी आती है। गाड़ी से मंदिर के महंत सत्यनारायण और उनके चेले बाहर निकलते हैं। बोलेरो गाड़ी थी जिसे महंत सत्यनारायण का ड्राइवर चला रहा था। कुल मिलाकर बोलेरो से तीन लोग आए थे, एक खुद महंत सत्यनारायण, दूसरा ड्राइवर और एक महंत जी का चेला। उन्होंने बोलेरो से किसी लहूलुहान शरीर को निकाला। घर वालों को उसके बारे में बताया। घर वालों ने पूछा कि ऐसा कैसे हुआ, तो उन लोगों ने एक कहानी सुनाई। उन्होंने बताया कि यह महिला एक कुएं में गिर गई थी जिसके कारण उसे काफी चोट लगी है। उन्होंने इसे निकालकर यहां लाया है। जब तक घर वाले कुछ समझ पाते तब तक वो तीनों वहां से रवाना हो गए। परिवार वाले जब तक कुछ सोचते तब तक उस महिला की सांसें थम चुकी थी। महिला पानी से भीगी हुई थी और उस रात को बारिश भी हो रही थी। परिवार वालों को कुछ शक तो हो गया, लेकिन रात भर बारिश के चलते वे कुछ कर नहीं सके। वे सुबह होने का इंतजार करने लगे। अगले दिन यानी कि सोमवार को जब सुबह हुई तो परिवार वाले थाने पहुंचे। लड़के ने थाने में बताया कि मेरी मां की हत्या करके फेंक दी गई है। उसने काफी मिन्नतें की, लेकिन वहां मौजूद पुलिसकर्मियों ने उनकी एक ना सुनी। आखिरकार जब थाने में उनकी सुनवाई नहीं हुई तो वे मायूस होकर वापस घर लौट आए। घर आकर उन्होंने 112 नंबर पर फोन कर सारी जानकारी दी। डायल 112 के जरिए यह सूचना पुलिस कंट्रोल रूम को पहुंची। वहां से स्थानीय थाने पर कार्रवाई की बात कही गई।
स्थानीय थाना मजबूर होकर लगभग सत्रह घंटा बाद वहां पहुंचा। घर वालों ने शव का अभी तक अंतिम संस्कार नहीं किया था। घर वालों के मुताबिक उन्हें इस बात का शक हो चुका था कि उस रात कुछ तो गलत किया गया था। मौके पर पुलिस पहुंची तो उसने शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। जब वह पुलिस के जवान पहुंचे तो लाश की हालत देखकर सकते में आ गए। लाश के हाथ पांव फूल चुके थे, उसकी हालत देखने लायक नहीं थी। परिवार वालों का आक्रोश चरम पर था। पुलिस के जवानों ने इस चीज को भांपा और फिर इसकी जानकारी अपने सीनियर अधिकारियों को दी। सीनियर अधिकारियों ने जब इस घटना के बारे में सुना तो उनके भी होश उड़ गए। धीरे धीरे मामला मीडिया तक भी पहुंच गया, लेकिन तब तक देर हो चुकी थी। जब तक पोस्टमार्टम का रिपोर्ट आया तब तक महंत, उसका चेला और उसका ड्राइवर गायब हो चुका था। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में खुलासा हुआ कि महिला के गुप्तांग में रॉड टाइप की कोई चीज घुसाया गया था। उसकी बाई पसली, बाया पैर और बाया फेफड़ा भी क्षतिग्रस्त हो चुका था। जब तक यह सब कुछ होता, मुख्य आरोपी फरार हो चुका था। मामला जब मीडिया में आया तो खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मुख्य आरोपी को पकड़ने का आदेश दिया। राज्य पुलिस के साथ साथ एसटीएफ को भी इस काम में लगाया गया। मुख्य आरोपी पर सरकार ने पचास हजार रुपए का इनाम घोषित कर दिया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एनएसए के तहत कार्रवाई करने का आदेश दिया। मामला मीडिया की सुर्खियों में आया तो धीरे धीरे राजनीति भी शुरू हुई। अब तक मुख्य आरोपी महंत गायब था। राज्य भर की पुलिस पर उंगली उठाया जाने लगा। कानून व्यवस्था को लेकर विपक्षी दल सरकार को घेर रहे थे। सरकार ने देरी ना करते हुए और समय की परिस्थिति को समझते हुए दोषी पुलिसकर्मी जिन्होंने समय रहते इस पर कार्रवाई नहीं किया था उसको सस्पेंड कर दिया। जिस पुलिस के पास मामले को लेकर शिकायत कराई गई थी उसने महंत से बात किया था और फिर महंत उसको अपनी चिकनी चुपड़ी बातों में फंसाकर फरार हो गया। उत्तर प्रदेश की चार टीमें जिस अपराधी महंत को तलाश रही थी वह बगल के गांव में चार दिनों तक छुपा रहा। हैरान करने वाली बात है कि वह अपने ही थाने क्षेत्र में पनाह लिए हुए था और पुलिस को इस बात की खबर तक नहीं लगी। इससे कई तरह के सवाल खड़े होते हैं। सबसे पहला पुलिस की खुफिया तंत्र पर और दूसरा है हमारे खुद के समाज पर। प्रदेश की पुलिस और एसटीएफ दूसरे जिलों के साथ साथ अन्य प्रदेशों में भी तलाश कर रही थी, लेकिन वह अपने ही थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले एक गांव में छुपा बैठा था। सत्यनारायण को जब गिरफ्तार किया गया सत्यनारायण को जब गिरफ्तार किया गया तो उस समय का एक वीडियो वायरल है जिसमें दो पुलिस वाले उसे मोटरसाइकिल पर बिठाकर ले जाते दिख रहे हैं। खबर है कि ग्रामीणों ने महंत को पकड़कर पुलिस के हवाले सौंपा है। बताया जा रहा है कि सत्यनारायण बगल के गांव में अपने एक अनुयायी के घर छुपा हुआ था। परिवार वालों का कहना है कि शाम को जब लेट होने लगी थी तो उन्होंने पुलिस से संपर्क किया था, लेकिन पुलिस ने मामले को सुबह देखने की बात कह दी थी।
अब आरोपी पुलिसकर्मी को भी निलंबित किया जा चुका है, लेकिन सवाल ज्यों का त्यों बना हुआ है कि आखिर कब तक हमारे समाज में बलात्कार जैसा कलंकित काम होता रहेगा। सवाल यह भी है कि कब तक हमारी पुलिस समय पर काम करना सीखेगी। और अंत में सबसे बड़ा सवाल हम सबसे है कि कब तक हम बलात्कार को सिर्फ बलात्कार कहना सीखेंगे। बलात्कार करने वाले चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, हम इस बात पर चर्चा क्यों करते हैं? हमारा समाज कब समझेगा कि बलात्कारी सिर्फ बलात्कारी होता है, उसका कोई धर्म नहीं होता। शुरुआत हमने जिस शेर से किया था उसे पूरा कर देता हूं। लुटेरा है अगर आजाद तो अपमान सबका है, लूटी है एक बेटी तो लूटा सम्मान सबका है। बनो इंसान पहले छोड़कर तुम बात मजहब की, लड़ो मिलकर दरिंदों से, ये हिंदुस्तान हम सबका है। आज ना ही वीडियो लाइक करने को कहूंगा, ना ही शेयर करने को कहूंगा। बस अंत में मेरा परिचय, मैं हूं मोहित कुमार सिंह और कैमरे के पीछे खड़ी है सृष्टि श्रीवास्तव। धन्यवाद।